हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं एकलव्य स्नातक और इस वाली video में हम देखने वाले हैं BEGLA 138, यानी कि BEGLA 138 जो है हम देखने वाले हैं। यूनिट नंबर 2 है हमारा, जिसका नाम है Developing Reading Skills. इसके अंदर हम देखेंगे कि कैसे हम अपनी Reading, Reading Skills को डेवलप कर सकते हैं। अगर आप IGNOU के स्टूडेंट हो तो आपने कभी नीरज पब्लिकेशन का नाम ज़रूर सुना होगा। इनकी बुक्स पढ़ाई करने के लिए बहुत अच्छी होती है और अभी इनका एक स्पेशल ऑफर चल रहा है जिसमें आपको मिलेगा फ्लैट 50% का डिस्काउंट। ठीक है दोस्तों, अगर आप 500 से अधिक की किताबें खरीदते हो, किताबें खरीदने के लिए आप इनकी वेबसाइट विजिट कर सकते हो जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इस टाइप की यहाँ पर जो किताबें खरीद सकते हो, गाइड बुक हो गया या सैम्पल पेपर वगैरह। ठीक है दोस्तों, आप चाहो तो हमारा डिस्काउंट कूपन भी यूज़ कर सकते हो जो कि है एकलव्य। इस डिस्काउंट कूपन को इस्तेमाल करने से आपको डिस्काउंट मिलेगा अपनी खरीदारी पर। यूनिट नंबर जो 2 है आपका Developing Reading Skills, ये यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा इस वाली video में। यहाँ पर आप देख सकते हो, कुछ अगर आपको पूछना है तो आप मुझे यहाँ पर पूछ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इंट्रोडक्शन के ऊपर चर्चा करते हैं और सभी चीज़ों को अच्छे से समझते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हो, सबसे पहले हमें समझना है कि जो Reading Skills है, reading is a basic skills. ठीक है, ये तो, ये बिल्कुल ही बेसिक स्किल्स होती है जिससे क्या होता है हम अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इसका इस्तेमाल करते हैं एवरीडे। ठीक है, और वेरियस सिचुएशंस, किसी भी सिचुएशंस में जो है हम इसका इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल आपको क्या है कि नोटिस देखना है, ठीक है, नोटिस बोर्ड पे नोटिस लगा हुआ है वो देखना है, पढ़ना है। एडवर्टाइजमेंट किसी चीज़ की देखनी है तो उसमें आप उसको पढ़ सकते हो। ठीक है, कोई फ्लैट वगैरह का एडवर्टाइजमेंट हो सकता है, जॉब वैकेंसी है वो देखना है। ठीक है, या आप जो है रीडिंग कर रहे हो न्यूज़पेपर को, ठीक है, तो वो देखना है, तो आप वहाँ पर इन सभी चीज़ों को देख सकते हो। कोई मैगजीन पढ़ रहे हो या कोई ब्लॉग पढ़ रहे हो, तो इन्हीं सभी चीज़ों में आ, कोई भी रीडिंग मटेरियल्स को पढ़ने में और इन्हीं सभी चीज़ों को पढ़ने में हमारी जो Reading Skills है वो हमारे लिए काम आती है। ठीक है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये होती है। आगे देखते हैं यहाँ पर हम टाइप्स ऑफ रीडिंग, यानी कि रीडिंग के कौन-कौन से जो टाइप्स है वो हत-, वो हमारे सामने होते हैं। ठीक है, कि रीडिंग करते समय कैसे हम कर रहे हैं, क्या वो हमारे फन के लिए है, हमारे प्लेजर के लिए है, या हम उससे कोई इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कर रहे हैं उस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। ठीक है, टाइप्स ऑफ रीडिंग समझते हैं एक बार हम यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, reading is done mainly two purpose. ठीक है, यहाँ पर दो पर्पस बताए गए हैं जिससे क्या है कि मेनली दो पर्पस होते हैं जो हमारे रीडिंग, रीडिंग के लिए होता है। सबसे पहला है प्लेजर, ठीक है, यानी कि खुशी के लिए, यानी कि वो उस काम से जो काम से हमें मज़ा आ रहा हो। फॉर एग्जांपल आप कॉमिक बुक पढ़ रहे हो, ठीक है, या और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। Reading for pleasure means reading is your own free time. ठीक है, कोई भी फ्री टाइम है अगर आपका, मान के चलो आप फ्री हो तो आप उसके लिए पढ़ रहे हो, उससे आपको अंदर से खुद से जो सेटिस्फै-, सेटिस्फैक्शन मिल रहा है या आपको उससे आनंद आ रहा है, मज़ा आ रहा है, तो आप उस चीज़ के लिए भी पढ़ाई कर सकते हो। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इसका कॉमिक होता है, आ, आ, मस्त है अपना कॉमेडी वॉमेडी, उस सब चीज़ों से होता है। ठीक है, मोस्टली हो सकता है कि आपकी कोई हैबिट हो, ठीक है, आपको कोई जो है, आ, किताब पढ़ना अच्छा लगता हो तो आप वो पढ़ सकते हो, तो वो भी प्लेजर के लिए होता है। ठीक है, उसमें, आ, किसी भी टाइम पढ़ सकते हो आप, किसी भी, आ, प्लेस पे पढ़ सकते हो, ये आपकी चॉइस होती है। ठीक है, उससे आपके खुद के बेनिफिट्स जो है वो जुड़े हुए होते हैं, आपको उससे आनंद आता है और इससे इससे भी फ़ायदा होता है, ठीक है। ये जो रीडिंग है जो प्लेजर के लिए होती है, इससे भी हमें फ़ायदा होता है। कौन सा, इससे हमारी जो ग्रामर्स की स्किल है ये डेवलप हो सकती है, स्पेलिंग्स की स्किल है, ये सारी चीज़ें जो है हमारी यहाँ पर डेवलप जो है वो सारी हो सकती है। मतलब इसके भी फ़ायदे होते हैं, नुकसान जो है उससे नहीं होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है। लेकिन जो प्लेजर वाली जो रीडिंग है वो एक आप समझ रहे हो, मतलब एक टाइम के लिए होता है, वो बस एक निश्चित समय के लिए होता है कि आप जो है दिन में एक घंटा दो घंटा ऐसे वहाँ पर पढ़ सकते हो, ठीक है। दूसरा होता है हमारे काम से रिलेटेड, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसे हम बोलते हैं रीडिंग फॉर इन्फॉर्मेशन। यानी कि ऐसी रीडिंग हम कर रहे हैं जिससे हमें क्या है, उससे हमें कोई डाटा मिल रहा है, उससे कोई हमें इन्फॉर्मेशन मिल रही है, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें यहाँ पर, तो रीडिंग फॉर इन्फॉर्मेशन क्या होता है, इससे कोई हम टेक्स्ट पढ़ रहे हैं, ठीक है, जो हमारे वर्क प्लेस में काम आएगा, कोई डॉक्यूमेंट हो सकता है उसके लिए हमें, ठीक है, कोई जो नॉलेज है वो गेन कर रहे हैं हम उसके लिए, ठीक है, कोई कंटेंट होता है जो हमारे लिए बहुत काम आता है। तो ये सभी चीज़ें जिसकी हम इंफॉर्मेशन लेते हैं वो होता है रीडिंग फॉर इन्फॉर्मेशन, ठीक है, उसको हम रीडिंग फॉर इन्फॉर्मेशन जो है वो कहते हैं। तो ये सभी चीज़ें होती है। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आ सकती है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। हो सकता है आप किसी चीज़ को डिटेल में पढ़ रहे हो और उसका अंडरस्टैंड कर रहे हो। मान के चलिए कि कोई आ, आप चीज़ बना रहे हो, उसकी स्क्रिप्ट लिख रहे हो, वो आपके काम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वो हो सकता है इसके लिए, ठीक है। कोई कंटेंट तैयार कर रहे हो आप, पर्सनल रिस्पॉन्स हो सकता, पर्सनल हो सकता है आपके लिए, ठीक है। तो ये सभी जो चीज़ें हैं वो होता है, ठीक है। तो ये अपना हो गया रीडिंग फॉर इन्फॉर्मेशन। ये सभी चीज़ों में ये सारी जो चीज़ें हैं वो आती है। नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पर स्कैनिंग। तो स्कैनिंग क्या होता है, स्कैनिंग नाम से पता चल रहा है स्कैनिंग क्या होता है। इसमें आपको कोई चीज़ ढूंढ रहे हो, जैसे कभी होता है कि हमें किताब के अंदर कोई पॉइंट ढूंढना होता है तो हमें बाकी किसी भी चीज़ से कोई मतलब नहीं होता है, हम सिर्फ उसी चीज़ पे फोकस करते हैं, पूरे बुक को छान देते हैं, स्कैन कर देते हैं और हमें वही चीज़ चाहिए होता है। यही होता है हमारा स्कैनिंग, ठीक है। स्कैनिंग समझते हैं यहाँ पर क्या होता है। देखिए स्कैनिंग का मतलब है हम स्पीडली चीज़ों को पढ़ते हैं और देखते चलते हैं, ठीक है। उसके अंदर हमें कोई स्पेसिफिक चीज़ जो है वो ढूंढनी होती है। स्पेसिफिक जो चीज़ है वो स्पेसिफिक जो इन्फॉर्मेशन है वो कुछ भी हो सकता है, वो नेम हो सकता है, वो डेट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और इस मेथड में हम क्या करते हैं, इस मेथड में हम नॉर्मली जैसे पढ़ते हैं वैसे नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। हम बस देखते जाते हैं चीज़ों को, ऊपर से स्कैन करते जाते हैं। हमारी जो आंखें होती है वो उसी चीज़ को ढूंढ रही होती है जो चीज़ हमें चाहिए होती है, ठीक है। जैसे मान के चलिए एग्जाम्पल लेते हैं कि आपको क्या है कि कोई घटना का आ, उस बंदे को ढूंढना है, कोई घटना घटी उस बंदे को ढूंढना है और ये ढूंढना है कि वो कब हुई, ठीक है। यानी कि एक पर्सन और एक डेट ढूंढनी है, ठीक है। तो आप क्या है उस पूरे पैराग्राफ को पढ़ते जाओगे और आप वहीं पर जाके रुकोगे। तो ये आपको यहाँ पर स्कैनिंग जो है वो समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर और देखते हैं स्टडी रीडिंग, ठीक है। तो ये जो है ये हम ज़्यादातर करते हैं क्योंकि अगर आप स्टूडेंट हो तो आप जो यही सारी चीज़ें जो है ज़्यादा करते हो, ठीक है। मोस्टली आप सभी स्टूडेंट ही हो, तो क्या है कि ये जो चीज़ें होती है स्टडी रीडिंग के अंदर आ सकती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप मतलब कॉलेज या स्कूल के जो बच्चे होते हैं वही स्टडी रीडिंग करते हैं। किसी टॉपिक पे कुछ पढ़ना हो या आपके बिजनेस से रिलेटेड हो, बहुत सारी चीज़ें होती है। बिजनेस के ऊपर बहुत सारी किताबें होती हैं, वो जब हम पढ़ते हैं तो वो सारी चीज़ें होती है, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं स्टडी रीडिंग, इसमें क्या क्या जो चीज़ें हैं वो आती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, फॉर बेटर एकेडमिक परफॉर्मेंस, अगर आपको क्या है कि एकेडमिक परफॉर्मेंस या वगैरह सब ये बढ़ाना है तो इसके लिए जो बच्चे हैं वो बहुत केयरफुली तरीके से क्या है उस चीज़ को पढ़ते हैं, ठीक है। उसका पर्पज़ जो है कुछ भी हो सकता है, इसके अंदर कई सारी स्ट्रैटेजीज होती है, जैसे कि टेक्स्ट मार्किंग, ठीक है, आप वहाँ पर मार्क कर सकते हो, राइटिंग क्वेश्चंस, आप उस चीज़ से क्वेश्चन पुट कर सकते हो कि ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, ठीक है। और आप क्या है एक ग्राफ बना लोगे अपने दिमाग के अंदर में, ठीक है, उस और आपने उस आइडिया को इम्प्लीमेंट करोगे ग्राफ बनाकर। जैसे मान के चलिए मैं आपको सिंपल सा तरीका बताता हूँ कि आ, आप, आप जो है हिस्ट्री पढ़ रहे हो, ठीक है, उसमें आपको डेट्स वगैरह याद नहीं हो रही है, आप क्या कर सकते हो अपने दिमाग में ग्राफ बना सकते हो या इसको आप एक चार्ट पेपर पर बना सकते हो। इसमें क्या है आप सभी को कलर वाइज उसको एक बिल्कुल मस्त सा डायग्राम बनाओगे और उसके अंदर जो है बिल्कुल ऑर्डर से आप डेट लिखोगे और उसके साथ साथ क्या लिखोगे आप उसकी जो घटनाएं हैं वो लिखोगे, मतलब एक ग्राफ बनाकर आप उसको लगा दोगे। तो ये तरीका आप अपना सकते हो, ठीक है। स-, आ, कुछ चीज़ों को क्या है समराइज़ करना है हमें, पैराग्राफ को, चैप्टर को, ये सभी चीज़ों को, तो यहाँ पर आप ये स्ट्रैटेजी फोर अपना सकते हो। तो इस तरीके की जो स्ट्रैटेजीज होती है वो आप यहाँ पर इंप्लीमेंट जो है वो कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ टेक्स्ट मार्किंग की, तो टेक्स्ट मार्किंग क्या होता है, नॉर्मली टेक्स्ट मार्किंग करते हैं हम नोट्स बनाते समय, ठीक है। This fact should be highlighted, अगर कुछ भी हमें मान के चलिए कि हाईलाइट करना है तो उसके लिए हम ये सभी चीज़ें करते हैं, जो कि क्या है बाद में अगर हमें उसे याद करना हो तो बड़ा मस्त होता है, मज़ा आ जाता है। क्योंकि जैसे मान के चलिए आपने एक चैप्टर पढ़ा, उसमें मेन मेन चीज़ हाईलाइट कर ली, अब दोबारा आप पढ़ोगे तो शुरू से नहीं पढ़ोगे, दोबारा क्या होगा आप जब उसे पढ़ोगे तो आपको क्या है वहाँ पर वो बहुत जल्दी से याद आ जाएगी, ठीक है। तो द यही होता है, अ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यही, द मोस्ट इंपॉर्टेंट आइडियाज़. और कुछ आइडियाज़ हो सकते हैं, वो हो सकता है कि कुछ ऐसी थॉट हो जो आपको पसंद आए, उसके अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन हो या कोई ऐसा टॉपिक हो जो उसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट हो, मेन टॉपिक बोलते हैं हम उसे, ठीक है। कोई डेट हो, किसी बंदे का नाम हो जो किसी घटना से जुड़ा हुआ हो, तो ये सारी चीज़ें होती है। और यहाँ पर अगर हम देखें यहाँ पर तो मतलब बढ़िया है, वो अंडरस्टैंड करना आपके लिए क्या है ईजी हो सकता है। कुछ डिफ़िकल्ट चीज़ भी क्या है आप उसको अच्छे से आ, समझ सकते हो अगर आप इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करते हो तो। प्लस में क्या है मार्किंग करने के लिए आप हाईलाइटर यूज़ कर सकते हो या पेंसिल सबसे बेस्ट है। पेंसिल यूज़ करोगे आप तो उसको बाद में आप चेंज भी कर सकते हो, अगर आपको ज़रूरत लगेगी कि हाँ नहीं ये यहाँ से नहीं यहाँ से होना चाहिए, तो आप उस चीज़ को चेंज कर सकते हो। और ये सभी चीज़ें होती है, मार्किंग करने के अलग अलग तरीके होते हैं, ये आपको पता ही होगा। तो नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर और बात करते हैं राइटिंग क्वेश्चंस की। तो ये बहुत ज़्यादा दोस्तों इंपॉर्टेंट है। देखिए जैसे कि आप पूरा चैप्टर पढ़ लेते हो, ठीक है, तो पूरा चैप्टर पढ़ने के बाद क्या है कि आप समझ लेते हो उसे, तो राइट डाउन कर सकते हो कुछ क्वेश्चंस। आपको क्वेश्चन वैसे भी मिल जाते हैं अगर आप जहाँ से भी पढ़ रहे हो, तो आप अच्छे से अंडरस्टैंड करने के लिए इस सभी चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हो। अपने आप से क्विज बना सकते हो या उनके क्विज हल कर सकते हो, हेडिंग लिख सकते हो, सब हेडिंग लिख सकते हो, और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर खुद से आप सवाल पूछते हो किसी टॉपिक से तो इसका मतलब है कि आपने उस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझा है और ये सभी चीज़ें हुई है। तो इसके एग्जाम्पल है कि आप इस तरीके के क्वेश्चन बना सकते हो, ठीक है, कि क्या मीनिंग है इस वर्ड के, या टॉपिक जो है ये क्या समझा हमने इससे, या क्यों ये एग्जाम्पल ज़रूरी है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन ये ऐसे और भतेरे क्वेश्चन जो है आपको मिल जाएंगे जिसको आप जो यहाँ पर क्वेश्चंस बना सकते हो। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये होती है। नेक्स्ट टॉपिक पे देखते हैं कि क्या बताया गया है। यहाँ पर है एसोसिएटिंग ग्राफिक्स विद आइडियाज़। ये वही चीज़ है जो मैंने आपको ये बताया कि इसके अंदर क्या है कि आप अपने समझ के लिए कोई चार्ट बना सकते हो, कोई टेबल बना सकते हो, कोई डायग्राम बना सकते हो, जो भी आपको मस्त लगे, ठीक है। उसके लिए आप जो है ये सभी चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हो जिससे आप जो उस चीज़ को और अच्छे से समझो। ड्राइंग का इस्तेमाल कर सकते हो आप और अपने दिमाग में जो विजुअलाइज कर सकते हो उस चीज़ को और वहाँ पर जो है बना सकते हो, जिससे आपको चीज़ जो है अच्छे से याद होगी, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है कि वो चीज़ सबको समझ में आनी चाहिए। अगर आप याद कर रहे हो, आप नोट्स बना रहे हो, तो वो चीज़ जो है आपको समझ में आए, यही बहुत ज़्यादा ज़रूरी जो है वो होता है, ठीक है। कभी कभार क्या होता है, हम नोट्स बनाते हैं, ठीक है, नोट्स बनाते हैं तो हम पूरे चैप्टर को बिल्कुल टू द पॉइंट डिटेल में लिखते हैं। तो हमने पढ़ा है तो हम टू द पॉइंट लिखेंगे तो हमें समझ में आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बगल वाला देख ले तो उसको समझ में आ जाए, ये ज़रूरी नहीं होता। हमें समझ में आए हमारे नोट्स, यही काफ़ी है, क्योंकि जब हम रिवाइज करेंगे तो हमें जो वो चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। समराइजिंग पैराग्राफ, हाँ इसमें वो चीज़ आ रही है जो चीज़ मैं आपको ये बता रहा हूँ नोट्स बनाने वाली। देखिए इसमें क्या है कि हम क्या करते हैं, कुछ चीज़ पढ़ते हैं तो शॉर्ट्स में लिखते हैं, ठीक है। शॉर्ट में लिखा हमने उसे, एक रिपोर्ट हमने तैयार की, उसमें सम कीज वर्ड, मतलब कि कुछ ऐसी लिखेंगे छोटे छोटे कीज जो मतलब हमें याद रहे, ठीक है, और वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा हमारे लिए। तो हमारे लिए कब वो यूज़फुल होगा, कब बेनिफिशियल होगा, जब हम उसे दोबारा से याद करने बैठेंगे पेपर के समय पढ़ने के लिए, तो हमें पूरा का पूरा जो चैप्टर है उसे छान मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमने जो नोट्स बनाए थे उस समय, जिस समय हम चैप्टर पढ़ रहे थे, तो वही हमारे लिए जो बहुत ज़्यादा मस्त वहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो यही सारी बातें होती है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं रीडिंग फास्टर की। देखिए रीडिंग फास्टर का क्या मतलब होता है, कभी-कभी आपने देखा होगा हम चीज़ों का बहुत रफ्तार से पढ़ते हैं, या कभी-कभी क्या है कि हम मतलब सिचुएशन के ऊपर होता है। ज़्यादातर अगर हम चीज़ों को पढ़ते हैं तो अच्छे से समझने के लिए हम स्लोली स्लोली पढ़ते हैं। कोई वर्ड हमारे सामने आ गया तो उसे हम हाईलाइट करते हैं और उसके बाद जो है हम गूगल से या कहीं से भी क्या है कि हम उसका मीनिंग समझते हैं, ठीक है। अगर रीडिंग फास्टर करना है तो उसके अलग-अलग जो है माहौल हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो अगर आपको अच्छी सी रीडिंग आती है, फ्लुएंट रीडिंग आप करना चाहते हो, तो उसके लिए स्पीड रीडिंग करते हैं बंदे, तेज़ पढ़ते हैं उसे, ठीक है। और ये डिपेंड करता है अलग-अलग पर्पस पे, हो सकता है कि अलग-अलग सिचुएशन हो उसके लिए जिसमें आप स्पीड रीडिंग कर रहे हो, ठीक है। तो रीडिंग फास्टर भी ज़रूरी है, ठीक है। अगर आपको पढ़ना आता है तो आप फास्ट भी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Reading rate is measured word per minute, यानी कि अगर आप जो है रीडिंग कर रहे हो तो इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि आप ये देखना है आपको कि वहाँ पर जो है आ, किस टाइप से जो आप उसे मेजर्ड कर रहे हो, ठीक है। वो जो आपकी वर्ड है, मतलब कि एक मिनट में आप कितने वर्ड को पढ़ रहे हो, ये इसके ऊपर जो है डिपेंड करता है और कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। चेकिंग रीडिंग हैबिट्स, ठीक है। आ, अब क्या है कि अगर आप अपने हैबिट्स को यहाँ पर देख रहे हो कि आपकी जो हैबिट्स है आ, वो किस टाइप से है, मतलब कि कौन से तरीके हैं आपके जिससे कि आप यहाँ पर जो है उसको निकाल सकते हो कि आपने अच्छे से उसको पढ़ाई की है। तो उसके लिए आपको क्या है कि यहाँ पर देखना पड़ेगा कि आप अपनी हैबिट कैसे बना रहे हो। जो इम्पोर्टेंट होता है रीडिंग के समय तो वो होता है प्रोनाउंसिएशन। ये मैंने आपको बताया था यहाँ पर कि आप किस चीज़, किस तरीके से उस चीज़ को प्रोनाउंस कर रहे हो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो अगर आप गलत तरीके से पढ़ रहे हो तो आप जब फास्ट पढ़ोगे तब भी आप गलत तरीके से पढ़ोगे, इसलिए वर्ड को अच्छे से प्रोनाउंस करना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जो अच्छे रीडर्स होते हैं, गुड रीडर्स, अगर वो फास्ट पढ़ रहे हैं उसी समय केवल, तो उसके लिए वो क्या करेंगे, मुश्किल शब्दों को वो वहाँ पर जंप कर सकते हैं, ठीक है। और न्यू इन्फॉर्मेशन और रीड करेंगे तेज़ी से, और उसके बाद क्या है, जब वो अपना स्लोली पढ़ेंगे तो उस समय क्या है वो चीज़ों को हाईलाइट करेंगे, ये सभी चीज़ें, ठीक है। अगर आपको फास्ट पढ़ना है तो ज़रूरी नहीं है कि आपको सभी चीज़ों का जो मीनिंग है वो पता होना चाहिए, ठीक है। रीडिंग चंक्स, यानी कि आप कर, क्या कर सकते हो, आप हिस्सों में पढ़ सकते हो। आपने देखा हो कि अगर आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है तो इसके लिए क्या है कि आप, ज़रूरी नहीं है कि सभी चीज़ों को समझो अच्छे से, ठीक है। आपका जो माइंड है, अगर आप सभी चीज़ों को समझोगे तो वहाँ पर जो है आपकी जो स्पीड है उसमें फ़र्क पड़ेगा। तो इसलिए माइंड को अच्छे से पढ़ने के लिए, वहाँ पर प्रोसेस करवाने के लिए उसको आप डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। डिवाइड कर सकते हो तो उससे क्या है कि आपको वो जो चीज़ें हैं वो आप जल्दी कर सकते हो, ठीक है। तो यही सभी होती है। स्कीपिंग ओवर अननोन वर्ड्स, ये यहाँ पर वही बात बताई गई है कि अगर ऐसे कोई वर्ड्स है जो आपको ना समझ में आ रहे हो, ठीक है, आपके लिए क्या है कि वो मुश्किल हो रहे हैं, तो आप उस चीज़ को वहाँ पर छोड़ सकते हो। क्योंकि आपने ये बात ध्यान दिया होगा इस बात पर कि अगर ऐसा कोई वर्ड आता है, चाहे वो हिंदी के अंदर हो या इंग्लिश के अंदर हो, हिस्ट्री पढ़ रहे हो आप उसके अंदर हो, तो अगर ऐसा कोई वर्ड आता है जो हमें समझ में नहीं आ रहा और अगर हम उसको थोड़ी देर के लिए स्किप मान लेते हैं कि हमने इसको स्किप कर दिया, ठीक है, इसको नहीं पढ़ा, फिर भी आपको जो वो सेंटेंस है वो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसको, इसी को बोलते हैं स्कीपिंग ओवर अननोन वर्ड्स, यानी कि कुछ वर्ड्स है जो हमें समझ में ना आ रहा हो तो हम उसको स्किप कर सकते हैं। जो गुड रीडर, रीडर्स होते हैं वो इसको स्किप कर देते हैं, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो इससे क्या होगा कि आप समझ पा रहे हो, इससे दिक्कत आ सकती है उस समय जिस समय हम जो फास्ट रीडिंग कर रहे हैं। तो यही सभी चीज़ें होती हैं। उसके बाद जो है, और ज़रूरी नहीं होता कि आपको सब कुछ समझने के लिए सभी वर्ड्स के मीनिंग पता होने चाहिए, ठीक है, ऐसा ज़रूरी नहीं होता। और अगर हम ऐसी चीज़ें करते हैं तो आप समझ पा रहे हो, तो ये सारी चीज़ें होती है। और इसके लिए क्या है, आ, यही बात थी कि यहाँ पर सेंस नहीं बनती कि आपको सभी जो वर्ड्स है वो पता होने चाहिए, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यूनिट नंबर जो टू है आपका वो ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें थी। वीडियो अगर आपको पसंद आ गई तो आप लाइक कर सकते हो और कमेंट कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस कर दे, जिससे नई वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आपको मिलती रहेगी। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।